Shahrukh Khan की फिल्म डंकी का फर्स्ट डे फर्स्ट शो का रिव्यू सामने आ चुका है। जी हाँ, आज सुबह करीब 6 बजे पहला शो रखा गया था और थिएटर्स के बाहर जो है वो Shahrukh Khan के फैंस का जमावड़ा देखा गया। देखा जाए तो फिल्म की लेंथ 2 घंटे 41 मिनट है और फिल्म आपको इमोशन से भरपूर नजर आएगी। कनेक्ट करेंगे आप खुद को इस फिल्म से, इनके कैरेक्टर से। जो रिव्यूज हमें मिले हैं वो तो कुछ ऐसा ही बता रहे हैं, लेकिन वाकई आप इस मूवी को कनेक्ट करना चाहते हैं खुद से तो इसके लिए आपको मूवी तो देखनी पड़ेगी, रिव्यूज से काम नहीं चलेगा। लेकिन हम रिव्यूज आपको फटाफट बता देते हैं। फिल्म के अगर स्टारडम की हम बात करें तो vickykaushal, taapseepannu और Shahrukh Khan की एक्टिंग ने वाकई कमाल कर दिया है। और rajuhirani का डायरेक्शन हो तो भाई आप उसमें एक्शन की उम्मीद तो नहीं कर सकते, लेकिन एक बेस्ट कहानी की उम्मीद जरूर कर सकते हैं और कुछ ऐसा ही इस फिल्म में नजर आया है। जो Shahrukh Khan के फैंस हैं वो तो किसी भी हाल में फिल्म देखने जाएंगे ही, भले ही वो एक्शन फिल्म हो, भले ही वो इमोशनल फिल्म हो और फैमिली रिलेटेड फिल्म हो। और जिस तरह से इस साल, क्योंकि ईयर एंडर है और ये Shahrukh Khan की आखिरी फिल्म है इस साल रिलीज होने वाली, तो जैसे कि शुरुआत में पठान रिलीज हुई, उसके बाद जवान आई, दोनों ही एक्शन मूवी थी, लेकिन ये मूवी बहुत अलग है। Shahrukh Khan के इस साल के पीक से हटकर ये फिल्म है। फिल्म में अगर आप लोगों से पूछेंगे, जब आप रिव्यूज की बात करते हैं तो रिव्यू ऐसे हैं कि बहुत लोगों को फिल्म बहुत पसंद आई, फिल्म की कहानी, फिल्म का कॉन्सेप्ट बहुत पसंद आया, Shahrukh Khan की एक्टिंग ने वाह कमाल कर दिया। लेकिन कुछ लोगों को थोड़ा सा फिल्म बोर करती हुई नजर आई। कुछ लोगों का कहना है कि उन्हें फर्स्ट हाफ बहुत बोर लगा, कुछ लोगों का कहना है उन्हें सेकंड हाफ बहुत बोर लगा, लेकिन फिल्म ने कनेक्ट किया। तो film one time watch film है। कुछ लोगों का कहना है कि हाँ वन टाइम वॉच तो है, लेकिन फिल्म को देखकर आखिरी के जो कुछ मिनट है ना, आपके आंसू निकल जाएंगे। इतना इमोशनल लास्ट सीन जो है ना, जब आप देखेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि एनिमल की जो रफ्तार कमाई की चल रही थी उसको थोड़ा सा ब्रेक मिला है। Shahrukh Khan की डंकी ने थोड़ा सा ब्रेक दिया है उसे। लेकिन एनिमल को आप एक फैमिली के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ, अपने बच्चों के साथ नहीं देख सकते, लेकिन Shahrukh Khan की इस फिल्म को आप फैमिली के साथ पूरी तरीके से देख सकते हैं। ओवरऑल अगर स्टार्स की हम बात करें तो 5 में से आ, कुछ ने कुछ मीडिया पार्टनर्स ने, कुछ ऐसे क्रिटिक्स हैं, उन्होंने इस फिल्म की सराहना की है। तो ओवरऑल पाँच में से साढ़े तीन, चार तक इसे स्टार्स मिल रहे हैं। फिल्म की कहानी क्या है बहुत जल्दी से आपको बता देती हूँ। फिल्म की कहानी पंजाब के गांव लाल्टू की है। वहां के कुछ युवा तंगहाली से परेशान हैं, सपना लेकर लंदन जाकर पैसा कमाना चाहते हैं। हालांकि गरीब घर से होने से, अंग्रेजी न आने की वजह से उन्हें वीजा नहीं मिलता। अब Shahrukh Khan की इस फिल्म ने अंग्रेजी को भी एक बार फिर से कटघरे में लाके खड़ा कर दिया है। इसमें एक डायलॉग है कि भाई जब अंग्रेज यहाँ आए थे क्या उन्होंने हमसे पूछा था कि हमें हिंदी नहीं आती है? नहीं, तो हमसे क्यों पूछा जाता है भाई कि हमें अंग्रेजी आती है कि नहीं आती है? इस डायलॉग ने लोगों का दिल जीत लिया है। थक हार के गैरकानूनी तरीके से वो लंदन जाने की पूरी तैयारी कर लेते हैं। एक फौजी के रूप में Shahrukh Khan इस गांव में आते हैं और इन बेसहारा युवाओं के रहनुमा बन जाते हैं। फिल्म में शाहरुख के किरदार का नाम हार्डी है। हार्डी लंदन जाने वाले तीन चार लोगों के ग्रुप का लीडर बनता है। सड़क और समुद्र मार्ग से अपने लोगों को लेकर लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ते हैं। लंदन जाने के बीच क्या क्या दिक्कतें आती है, पूरी स्टोरी लाइन इसी पर बेस्ड है। स्टार कास्ट की एक्टिंग की बात मैं पहले ही कर चुकी हूँ। इस फिल्म में आपको पठान और जवान वाले Shahrukh Khan तो नहीं नजर आने वाले। फिल्म का बैकग्राउंड पंजाबी है, लेकिन एक पंजाबी लड़के हार्डी के रोल में उनका रोल कुछ खास नहीं लगा। सपोर्टिंग एक्ट्रेस अनिल ग्रोवर और विक्रम कोचर का काम जरूर जबरदस्त था। ये दोनों एक्टर्स इस फिल्म के सरप्राइज एलिमेंट है। और अगर कैमियो की हम बात करें तो vickykaushal चुम्मई परफॉर्मेंस उन्होंने दी है, वाकई ये कहा जा सकता है। कॉमिक रोल है, आप हंसने पर मजबूर हो जाएंगे। और साथ ही साथ taapseepannu ने अपने रोल के हिसाब से ठीक-ठाक काम कर लिया है। डायरेक्शन बहुत अच्छा है क्योंकि आप थ्री इडियट फिल्म से कनेक्ट कर पाते हैं, तो सक्सेस रेट अच्छा ही है rajuhirani का। तो ओवरऑल अब तक की सबसे कमजोर कहानी की ये फिल्म rajuhirani की लग रही है कुछ लोगों को, लेकिन ओवरऑल तो रिस्पांस बहुत अच्छा मिला है। अब देखना यह है कि ये फिल्म जो है वो इस क्रिसमस वीकेंड पर कितना कमाल धमाल मचा पाती है, क्योंकि अभी तो क्रिसमस वीकेंड है, उसके बाद फिर नए साल का वीकेंड भी होगा। और अभी हाल फिलहाल में तो ऐसी कोई मूवी लग नहीं रहा कि हाँ, लेकिन तेलुगु फिल्म सालार से इसका तगड़ा कोलैप्स होने वाला है। तो अभी है तीन चार दिन और ये डिसाइड हो जाएगा कि डंकी ने कितना डंका बजाया है। तो फिल्म आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और जिसने फिल्म नहीं देखी है वो प्लीज़ फिल्म को देखें और अपनी फैमिली के साथ आप ज़रूर जा सकते हैं। तो आपका कहीं ना कहीं ये वीकेंड बहुत अच्छा इस फिल्म के साथ बीत जाएगा।